नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Prakash math point में। और दोस्तों मैं हूं Prakash kumar। दोस्तों आज हम कुछ मिसलिनियस करवाने जा रहे हैं और ये भी फरमाइशी क्वेश्चन है। हमारे एक सोमनाथ भैया है जिनकी तरफ से यह क्वेश्चन पांच क्वेश्चन आया है और इसको सॉल्व करके सोचे हैं वीडियो बना देते हैं और अच्छा से समझ में आएगा। देखिएगा क्वेश्चन नंबर एक क्या कहता है। एक पिता अपने पुत्र से कहता है, मेरी उम्र तुम्हारी वर्तमान उम्र के बराबर थी जब तुम पैदा हुए थे। यदि इस समय पिता की आयु बयालीस वर्ष है तो पुत्र की आयु पाँच वर्ष पहले कितना थी। दोस्तों इस क्वेश्चन के कहने का मतलब है कि एक पिता जो था ना, एक पिता जो था अपने पुत्र से कहता है कि बेटा तुम्हारा जितना अभी उम्र हो रहा है ना, मतलब वर्तमान में जितना तुम्हारी उम्र है, इतना उम्र जब तुम पैदा हुए थे ना उस, उस, उस समय मेरा उम्र उतना था, ठीक है। यदि मैं अभी जब बयालीस साल के हूँ तो बताओ कि तुम पाँच वर्ष पहले कितने साल के थे। देखिए जब मान लेते हैं पुत्र का उम्र, पुत्र का उम्र, पुत्र का वर्तमान उम्र, पुत्र का वर्तमान उम्र लिख रहे हैं, वर्तमान का है, वर्तमान, वर्तमान उम्र पुत्र का कितना, एक्स वर्ष, एक्स वर्ष मान लीजिए कि एक्स वर्ष है। दोस्तों तो बेटा अभी एक्स वर्ष के है तो बोल रहा है कि बेटा, पिता बोल रहा है कि पिता तुम जब जन्म लिए थे ना उस समय हम तुम्हारे, तुम जब जितना साल के अभी हो उस समय हम उतना साल के थे। तब पिता की उस समय की आयु निकाल लीजिए, निकाल लीजिए, पिता का उस समय का उम्र क्या होगा। अभी बेटा एक्स वर्ष के है तो पिता, इसका मतलब जब बेटा जन्म लिया होगा उस समय पिताजी एक्स वर्ष के होंगे। और दोस्तों जब बेटा, जब बेटा जन्म लिया तो बेटा की उम्र तो जीरो होगा, उस समय जीरो होगा, तो जीरो से बढ़ के एक्स पर आ गया बेटा, जीरो से एक्स साल के हो गया, तो इसका मतलब है कि पिता भी उस समय से एक वर्ष एक्स वर्ष और बढ़ा होगा। तो पिता की वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, पिता की वर्तमान उस समय जब बेटा जन्म लिया था तब एक साल के था, अभी बेटा एक वर्ष के हो गया, और जिस समय बेटा जन्म लिया होगा उस समय तो जीरो उम्र के होगा बेटा। अब बेटा अभी एक वर्ष के हो गया है तो इसका मतलब है जीरो से अब एक साल के हो गया है, यानी कि एक साल बढ़ा है, तो एक साल बेटा बढ़ा है तो एक साल पिता भी बढ़ा होगा। तो एक साल जन्म के समय थे, थे पिताजी एक वर्ष के, और एक वर्ष अब बढ़े हैं तो अब हो गया टू एक्स वर्ष और एक एक्स वर्ष, टू एक्स वर्ष। और जबकि बोला है कि पिता की आयु अभी बयालीस वर्ष है तो बराबर बयालीस, ठीक है। तो टू एक्स बराबर बयालीस वर्ष, तो दो से कट जाएगा इक्कीस बार में, तो एक्स का वैल्यू आया इक्कीस वर्ष। लेकिन आपसे पूछा है कि पाँच वर्ष पहले एक का उम्र कितना, मतलब बेटा का उम्र कितना था। अभी एक वर्ष निकल गया, बेटा के उम्र अभी इक्कीस वर्ष है, तो पाँच साल पहले कितना के था, तो इक्कीस में से पाँच घटा दीजिए, यानी कि सोलह वर्ष के था बेटा पाँच वर्ष पहले, तब अभी इक्कीस वर्ष के। देखिए सोलह ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हुआ। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों दो नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक दुकानदार का वादा है कि वह चीनी पैंतालीस रुपये किलो बेच रहा है, जिसकी कीमत पचास रुपये किलो है, लेकिन वह एक हजार ग्राम के स्थान पर आठ सौ ग्राम दे रहा है। उसका लाभ, उसका प्रतिशत लाभ या हानि क्या है? इस क्वेश्चन के कहने का मतलब है कि एक दुकानदार जो है ना, वो चीनी को चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है कि हम पैंतालीस रुपये किलो चीनी बेचेंगे, पैंतालीस रुपये किलो चीनी बेच रहे हैं, जबकि वह उसका खरीदा हुआ पचास रुपये के जी है, उसका खरीदा हुआ है पचास रुपये के जी, लेकिन वह बोल रहा है कि हम पैंतालीस रुपये के जी बेच देंगे। तो गाहकी सबको तो सस्ता पसंद आता है ग्राहक को, तो सोचा कि चलिए ना पाँच रुपये घाटा सह के बेच रहा है, चलिए खरीद लेते हैं। लेकिन वह दोस्तों दुकानदार जो था ना बहुत तेज था, वो क्या कर रहा है, एक के जी खरीद रहा है, वो आठ सौ ग्राम दे रहा है। मतलब एक एक किलो, एक किलो के जो बटखरा होता है एक के जी का, वो आठ सौ ग्राम है। तो यहाँ लाभ नहीं हो गया। तो आप देख लीजिए कि पहले चीन लाभ कितना हुआ, उसमें पहला का लाभ देख लिए, पहले तो घाटा लगा है, उसके पहले हानि निकाल लीजिए। पाँच रुपया हानि सह के बेचा है दोस्तों, पाँच रुपया हानि सह के बेचा है, पाँच रुपया तो उसको हानि हुआ है। देखिए ना, पचास रुपये खरीद के, किधर है पचास रुपये खरीद के और पैंतालीस रुपये बेच रहा है, इसका मतलब पाँच रुपये का हानि हो रहा है। हानि किस पर हो रहा है, तो पचास रुपया पर हानि हो रहा है। सीपी बटन लिखा था है, आप प्रतिशत के लिए सौ से गुना ना कर दीजिएगा, तो पाँच से कर जाएगा दस बार में और दस से ही कर जाएगा दस बार में, यानी कि दस प्रतिशत का उसे हानि हो गया। ठीक है, उसको अपना कीमत में उसको पहले हानि हो गया। लेकिन फिर बोला है कि एक हज़ार ग्राम के आठ, एक हज़ार ग्राम के स्थान पर आठ सौ ग्राम दे रहा है, तो अब लाभ ना निकल जाएगा, अब उसका लाभ निकल जाएगा। देखिए दोस्तों लाभ कमा रहा है, मतलब कि देखिए ना एक हज़ार ग्राम के जगह आठ सौ दे रहा है, इसका मतलब है कि दो सौ ग्राम तो वैसा ही लाभ ले ले रहा है। कितना पर लाभ ले रहा है, तो आठ सौ पर ना, आठ सौ पर ना लाभ ले रहा है, दस सौ पर बेचेगा दो सौ ग्राम लाभ लेके तो, तो बारह सौ देना पड़ेगा उसको, यानी कि आठ सौ पर लाभ हो रहा है दो सौ ग्राम का। ठीक है, ऐसे भी दोस्तों आपको पता है प्रॉफिट एंड लॉस में पढ़ा चुके हैं कि बट्टा में जब रुपया का केस नहीं हो तो बट्टा में हमेशा एसपी को लिखते हैं, लिखाता है सीपी है लेकिन दिखाई देता है एसपी। ठीक है, आठ सौ ग्राम, आप प्रतिशत के लिए सौ से गुना ना करिएगा, दो सौ चौका आठ सौ और चार से कर जाएगा पच्चीस बार में, यानी कि उसको जो जोख तौल में मतलब नाप तौल में पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ है। तो दोस्तों और एक बात आपको बताए हुए हैं, किसी भी वस्तु पर लगातार दो बार घटना घटे तो ए बी फार्मूला लगाना है, तो यहाँ से ए बी फार्मूला लगा दीजिए। तो पच्चीस परसेंट लाभ हुआ है तो पच्चीस प्लस में, और दस परसेंट हानि हुआ है दस हानि माइनस में, और फिर प्लस यहाँ माइनस प्लस माइनस माइनस, और पच्चीस गुना दस और बट्टा में सौ, एक जीरो से एक जीरो कर जाएगा। यहाँ देखिए पच्चीस में से दस घटा तो कितना बचा, पंद्रह बचा, माइनस यहाँ एक जीरो हटेगा दशमलव यहाँ पड़ेगा तो दो दशमलव पाँच, यानी पंद्रह में से अढ़ाई घट जाएगा तो साढ़े बारह आ जाएगा, जो कि आपका राइट आंसर हुआ यही साढ़े बारह प्रतिशत। ऑप्शन में देखिए तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हुआ। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों तीन नंबर क्वेश्चन क्या है देखिएगा, एक बस टर्मिनल से प्रत्येक बस 10 मिनट के अंतराल पर साढ़े अड़तीस किलोमीटर प्रति घंटा के गति से बसें छूटती है। एक बस अड्डा है, मानिए ना, टर्मिनल मतलब अड्डा, बस स्टैंड, साढ़े अड़तीस किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से दस दस मिनट में बस, बस जो है ना खुलती है, वहाँ से छूटती है। विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा से, से विपरीत दिशा से बस टर्मिनल की ओर से, बस टर्मिनल की ओर आने वाले एक व्यक्ति को ये बस सात मिनट के अंतराल पर मिलती है। व्यक्ति की गति बताएं किलोमीटर प्रति घंटा में। तो देखिए ये मान लीजिए ये बस अड्डा है, ये बस अड्डा है, यहाँ से बस जो है ना अड़तीस किलो, साढ़े अड़तीस किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से आगे बढ़ रही है दस दस मिनट के अंतराल पर, ठीक है। ये आदमी है, ये आदमी देखिए ना, ये आदमी मान लीजिए इधर की ओर सात सात मिनट के अंतराल पर, देखिए ना सात मिनट के अंतराल पर मिलती है बस को, ठीक है। तो इसी का चाल निकालना है। तो दोस्तों यहाँ आसानी से आपको, आप यह ट्रिक अपनाइए, ठीक है। कंसेप्ट तक इसका बड़ा मेथड जाएगा। देखिए बस लिख दीजिए, इधर बस है और इधर जो पार कर रहा है तो बस और प्लस आदमी, हाँ से आदमी, ठीक है। तो देखिए ये पार, ये पार कर जा रहा है दस से अथी में, ठीक है, दस में टाइम के रेशियो हो रहा है, टाइम के रेशियो निकल रहा है, ठीक है, दस और ये निकल रहा है सात में। तो टाइम के उल्टा स्पीड होता है दोस्तों, आपको पता है टाइम का इन्वर्स स्पीड होता है, और ये बात को हम टाइम एंड डिस्टेंस में ट्रेन में पढ़ा चुके हैं। तो स्पीड का रेशियो आप यहाँ से निकाल लीजिए, सात अनुपात दस, सात अनुपात दस। तो दोस्तों सात, इसको सात रहने दिया जाए और दस को लिख सकते हैं आप सात प्लस तीन, या इसमें तो बस और आदमी दोनों है दस में। तो देखिए अनुपात में बस की चाल कितना है, सात है, अनुपात में बस की चाल सात है, जबकि रियल में बोला कि साढ़े अड़तीस है। देखिए साढ़े अड़तीस, तो सात का वैल्यू साढ़े अड़तीस, तो अनुपात एक का वैल्यू आप यहाँ से निकाल सकते हैं अड़तीस पॉइंट पाँच बटा सात, काटिएगा तो सात पचे पैंतीस दशमलव सात पचे पैंतीस, अनुपात एक का वैल्यू कितना आया पाँच पॉइंट पाँच। तो आपसे पूछा है आदमी की चाल, तो दोस्तों बस प्लस आदमी मिलकर दस चाल है, तो आद जबकि बस का सात है तो आदमी का तीन ना होगा, तो इसमें गुना कीजिए अनुपात एक का वैल्यू से तीन में गुना कीजिए तो पाँच ते पंद्रह, आधा तिहाई डेढ़, यानी कि साढ़े सोलह किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर हुआ, जो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हुआ। आते हैं अगली क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों चार नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, सोने की कीमत, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यह। सोने की कीमत उसके भार के वर्ग के समानुपाती है। एक व्यक्ति सोने के सोने के भार को चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटकर बेचता है और इसमें उसे कुल अठहत्तर सौ रुपये की हानि होती है, तो सोने के प्रारंभिक मूल्य कितनी थी? दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, V V I है इससे SSC के लिए खास करके, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कहा है, सोने की कीमत जो है ना उसके भार के वर्ग के समानुपाती है। सोने की जो कीमत है, भार, सोने की जो कीमत है ना, कीमत मतलब मूल्य, कीमत मतलब मूल्य, दाम, कीमत जो है ना सोने की कीमत उसके भार, भार के वर्ग, भार के वर्ग, वर्ग मतलब स्क्वायर, वर्ग के समानुपाती है। समानुपाती मतलब बराबर। दोस्तों आपको पता है समानुपात, आप रेशियो पढ़ा चुके हैं, देख लीजिएगा, ठीक है। रेशियो भी कल से रेशियो चलाएंगे, ठीक है। तो समानुपाती का मतलब होता है बराबर। जब दो अनुपात आपस में बराबर हो तो समानुपात का केस कहलाता है। तो भार का कीमत का जो कीमत जो है ना उसके भार के वर्ग के समानुपाती है। भार के वर्ग मतलब भार के स्क्वायर के समानुपाती मतलब बराबर है कीमत, ठीक है। अब देखिएगा, ये मान लीजिए पहला टुकड़ा और यह दूसरा टुकड़ा और यह तीसरा टुकड़ा है, सोना का टुकड़ा है, ठीक है। तो टुकड़ा जो बनाया ना चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में टुकड़ा है, ठीक है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के कहने का मतलब है कि टुकड़ा कर कर के बेचा है, जो सोना का सोनार जो था ना दुकानदार, वो टुकड़ा सोना के टुकड़ा कर कर के बेचा है, चार ग्राम के, तीन ग्राम के, दो ग्राम के कर कर के बेचा है ना, तो उसको अठहत्तर सौ रुपया के हानि हो गया है। बोला है कि सौ लीटर मतलब पूरा सौ लीटर रहता और उसको बेचता तो उसका दाम पूछा है आपसे। तो देखिए अगर टुकड़ा नहीं करता तो चार ग्राम और तीन ग्राम सात ग्राम और दो ग्राम नौ ग्राम, टोटल टुकड़ा नौ ग्राम का है कि नहीं? टोटल टुकड़ा नौ ग्राम, नाइन है, नाइन है, ठीक है, नौ ग्राम का टुकड़ा अगर नहीं किया हुआ रहता तब तो नौ ग्राम में बेचता वो, मतलब नौ का स्क्वायर होता। देखिए भार ऐसे नौ ग्राम आया, लेकिन टुकड़ा कर करके बेचा है ना तो चार ग्राम तीन ग्राम दो ग्राम करके बेचा है। तो देखिए पहले आप वजन में कमी निकाल लीजिए, वजन, वजन में कमी निकाल लीजिए, कमी, ठीक है। तो दोस्तों अगर सौ, सौ लीटर बेचता तो इसका स्क्वायर करके बेचता तो इतना होता, नौ के स्क्वायर करके बेचता, लेकिन वो टुकड़ा कर करके बेचा है, टुकड़ा किया है तो चार के स्क्वायर हुआ है, फिर तीन का स्क्वायर करके बेचा है, फिर प्लस दो का स्क्वायर करके बेचा है, तो टुकड़ा के योग इतना हुआ, और जबकि सौ लीटर इतना में बेचता तो वजन में कमी निकल जाएगा इक्यासी, नौ के स्क्वायर इक्यासी, और चार के स्क्वायर सोलह, और तीन के स्क्वायर नौ पच्चीस, और चार उनतीस, उनतीस ग्राम हुआ है टुकड़ा कर करके बेचने से। और टुकड़ा नहीं करता सौ लीटर बेचता तो वह इक्यासी ग्राम का होता, लेकिन टुकड़ा करने के कारण उसे उनतीस ग्राम में बेचना पड़ा है। तो वजन में कमी निकल गया, यहाँ से कितना निकल जाएगा, ग्यारह में से नौ गया दो, और यहाँ बचा सात, सात में से दो गया, सात में से दो गया पाँच, पाँच मतलब बावन ग्राम का उसे लॉस हो गया है। तो दोस्तों चूंकि वजन में घाटा लगा उसको बावन ग्राम, बावन ग्राम, और जबकि रियल में बोला है कि अठहत्तर सौ रुपया। देखिए ना यहाँ अठहत्तर सौ रुपया, तो बावन ग्राम बराबर अठहत्तर सौ रुपया हो गया। तो एक ग्राम, इसलिए एक ग्राम के दाम आप निकाल लीजिए, एक ग्राम का अठहत्तर सौ बटा में बावन, तो तेरह चौके बावन और तेरह छः के अठहत्तर और डबल जीरो और चार से कर देगा ये एक सौ पचास बार में, मतलब तब प्रारंभिक मूल्य पूछा है, प्रारंभिक मूल्य देखिए, तो प्रारंभिक, प्रारंभिक मूल्य, तो दोस्तों प्रारंभिक मूल्य क्या, इक्यासी ग्राम न है, इक्यासी ग्राम वजन है, अगर टुकड़ा नहीं किया रहता था तो इक्यासी ग्राम का आपसे, आपसे वजन पूछा है, तो इक्यासी गुने एक सौ पचास गुना कर लीजिए, गुना कीजिए तो पंद्रह एकम पंद्रह के पाँच आ एक जीरो है, पंद्रह एकम पंद्रह के पाँच हासिल एक, पंद्रह अठे बीस आ एक इक्कीस, एक सौ इक्कीस, यानी एक सौ इक्कीस पचास, बारह हज़ार एक सौ पचास रुपया उसका कीमत है। देखिए बारह हज़ार एक सौ पचास तो ऑप्शन नंबर ए में है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों वीडियो अगर समझ में आया होगा, मेरे बनाने का तरीका समझ में आया होगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों पाँच नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, 250 वस्तुओं में से आधी 20% लाभ पर और शेष 50% लाभ पर बेचा जाता है। यदि सभी वस्तुओं को 25% लाभ पर बेचा जाता है तो पहले प्राप्त से 100 रुपये कम लाभ होता है। प्रत्येक वस्तुओं का क्रय मूल्य ज्ञात करें। सो सिंपल, एकदम आसानी से बनेगा। पहले तो आप इसका आप कंसेप्ट देख लीजिए दोस्तों, कंसेप्ट जब पता हो जाएगा तो ट्रिक तो अपने आप बनता है। ठीक है, ट्रिक कहीं से आता नहीं है, ट्रिक कंसेप्ट को ही काट कर छोटा किया जाता है, नहीं तो ट्रिक बनता नहीं है। ठीक है, देखिए तो पहले तो देख लीजिए, एक दो सौ पचास, दो सौ पचास वस्तु टोटल है, टोटल वस्तु कितना है 250 है, तो आधा कितना होगा, तो 20% लाभ पर ना आधा बेचा है, 20% लाभ है पर आधा बेचा है, आधा का मतलब 125, तो 20% लाभ पर कितना लाभ हुआ देख ले रहे हैं, तो एक आधा बेचा है 125 वस्तु, 125 को बेचा है 20% लाभ पर, तो प्रतिशत मतलब बट्टा में सौ, बीस पच्चीस सौ या पाँच से कर जाएगा पच्चीस बार में, यानी कि पच्चीस रुपया का लाभ हुआ है, पच्चीस रुपया का लाभ हुआ है बीस परसेंट पर बेचा है ना आधा वस्तु तब, और फिर पचास परसेंट पर आधा बेचा है, पचास परसेंट लाभ पर बेचा है तो लाभ कितना हुआ है, तो एक सौ पच्चीस का वस्तु है, तो इसका पचास परसेंट निकाल लीजिए, पचास दूना सौ, दो से काटेगा इसको, दो छः बारह और दो दूना चार और दो पच्चीस दस, यानी कि साढ़े बासठ रुपया, साढ़े बासठ रुपया। तो कुल लाभ निकाल लीजिए आप यहाँ से, कुल लाभ है, कुल लाभ निकालिएगा तो पच्चीस रुपया और जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, पाँच दो सात, छः दो आठ दशमलव पाँच। ठीक है, तो आप प्रतिशत लाभ निकाल लीजिए, कुल पर प्रतिशत लाभ, प्रतिशत लाभ यहाँ से निकाल लीजिए तो साढ़े सतासी रुपया लाभ हुआ है, कितना पर, कितना पर, तो कितना अढ़ाई सौ, अढ़ाई सौ वस्तु ना है, साढ़े सतासी रुपया लाभ हुआ है अढ़ाई सौ पर। अब दशमलव हटाएंगे तो बट्टा में जीरो आ जाएगा, ये प्रतिशत के लिए सौ से गुना, डबल जीरो से डबल जीरो कर जाएगा, पच्चीस से कर जाएगा, पच्चीस तय पचहत्तर, आ पच्चीस तय पचहत्तर बारह, बारह पर दो, बारह पर पाँच, एक सौ पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, यानी कि पैंतीस प्रतिशत लाभ हुआ है, ठीक है। पैंतीस प्रतिशत लाभ उसको टोटल पर हुआ है, बीस परसेंट लाभ और पचास परसेंट लाभ पर दोनों के मिला के पैंतीस परसेंट लाभ हुआ है। और फिर दिया हुआ है, दिया है क्या दिया हुआ है, पच्चीस परसेंट लाभ हुआ है सब पर, टोटल वस्तु पर, टोटल थिंग पर, total T H I N G things पर, सॉरी गुड्स ना, goods, sorry G double O D goods, goods मतलब सामान होता है, वस्तु, ठीक है। टोटल वस्तु पर पच्चीस परसेंट दिया है, तो दोनों में अंतर कितना है, ऐसे तो बेच रहा था पैंतीस प्रतिशत पर, पैंतीस परसेंट लाभ हुआ है, बीस परसेंट और पचास परसेंट पर बेचा है, लेकिन सीधे पच्चीस परसेंट लाभ पर सबके बेच दिया है, सबके पच्चीस परसेंट लाभ, लाभ पर बेच दिया है ना, तो उसको सौ रुपया कम लाभ हुआ है। तो पैंतीस परसेंट और पच्चीस परसेंट का अंतर दिया हुआ है सौ रुपया। पहले लाभ होता था पैंतीस परसेंट, अब लाभ हो रहा है पच्चीस परसेंट सब पर, सब पर पहले इतना था, होता था, अब सब पर एक ठौरी बेच रहा है तो इतना हो रहा है, तो दोनों में अंतर सौ का, तो दोनों में अंतर सौ का, तो यहाँ पाँच परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा सौ, पैंतीस, दस परसेंट होगा, पैंतीस में से पच्चीस घटा दस परसेंट, तो सौ परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, टोटल वस्तु सौ होता है, सौ पर, सौ परसेंट का एक हज़ार हो जाएगा, दस का दस गुना है तो सौ का दस गुना हज़ार ना होगा। तो अब एक वस्तु का सीपी पूछा है, एक वस्तु का सीपी पूछा है, एक हज़ार रुपया सब का दाम है एक हज़ार रुपया, और वस्तु है अढ़ाई सौ, तो अढ़ाई सौ से भाग दे देंगे तो एक वस्तु का दाम निकल जाएगा अढ़ाई सौ, यानी कि एक जीरो से एक जीरो, अब पच्चीस चौके सौ, यानी कि एक वस्तु का दाम चार रुपया आया, जो ऑप्शन नंबर बी में है। दोस्तों इसी का जल्दी बनाने का तरीका क्या है, देखिए आधा आधा वस्तु बेचा है, यहाँ तो ऐसा नहीं है कि दो तिहाई या तीन तिहाई नहीं बेचा है, यहाँ तो आधा आधा बेचा है, तो एक पर लाभ हुआ है बीस परसेंट का और एक पर लाभ हुआ है पचास परसेंट का, तो टोटल इधर टोटल दिया है पचास परसेंट, इधर टोटल दिया है सॉरी पच्चीस परसेंट दिया है, बीस परसेंट और पचास परसेंट पर मिला के आधा आधा बेचा है, तो दो वस्तु दूसरे भाग दिए, क्योंकि दो बार आधा आधा किया है, तो पचास और बीस सत्तर हुआ, ऊपर सत्तर परसेंट, दूसरे कटे तो इसको पैंतीस बार में, तीन पर पाँच पैंतीस, तो दोस्तों अभी भी तो उतना ही आया, तो पैंतीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट बराबर सौ आ जाएगा, तो वही पाँच परसेंट बराबर सौ, तो यहाँ सौ परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा। तो एक वस्तु का सीपी, एक का सीपी यहाँ से ना निकाल सकते हैं, एक हज़ार बटा में दो सौ पचास, अढ़ाई सौ चौका एक हज़ार, यानी चार आपका आंसर हुआ, चार रुपया, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों एक क्वेश्चन एज का हम अपने से देते हैं, आप लोग सॉल्व करके और कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों, और नहीं बनेगा तो भी बोलिए, कमेंट कीजिएगा, फिर हम वीडियो बनाएंगे, लेकिन वह क्वेश्चन लाजवाब होगा, ठीक है।
दोस्तों यह क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए रहा, आप बनाकर और कमेंट में जरूर लिखिएगा। सोमनाथ भाई सबसे पहले आप, अगर मेरी बात आप सुन रहे हैं तो सबसे पहले आप कमेंट कीजिएगा, बनेगा फिर भी, नहीं बनेगा फिर भी मैं आपके लिए सॉल्व जरूर करूंगा। क्वेश्चन सुन लीजिए, जब अमित का उम्र चार वर्ष था तो उसकी बहन की उम्र अमित का उम्र का आधी थी। जब अमित सौ वर्ष के हो जाएगा, जब का अमित का उम्र सौ वर्ष, हाँ, वर्ष कर लीजिए, सौ वर्ष हो जाएगा तो उसकी बहन का उम्र क्या हो जाएगी। कहने का मतलब है कि अमित जब चार साल के था ना तो उसका बहन के उम्र उसका आधा था। यदि अमित सौ वर्ष के हो जाएगा तो उसकी बहन का उम्र क्या हो जाए होगी। ठीक है, यह क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए रहा। मुझे उम्मीद है कि आप सब बनाकर और कमेंट जरूर कीजिएगा। ऋषभ जी आप भी सॉल्व करके कमेंट में आंसर जरूर लिखिएगा। ठीक है, थैंक यू फॉर वाचिंग दोस्तों। ऐसे ही आप लोग क्वेश्चन भेजिए, हम सॉल्व करके भेजेंगे। ठीक है, कोई भी बुक का हो, मैथ का होना चाहिए। दोस्तों वीडियो शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। Thank you for watching.